हेलो दोस्तों, welcome to the Niuma's Physics। तो आज हम स्टार्ट करने वाले हैं चैप्टर नंबर 3 का लेक्चर नंबर 3 class 10th का। यस, बिल्कुल सही पकड़ा है। class 10th के दो लेक्चर ऑलरेडी अपलोडेड हैं यूट्यूब पर। जिन लोगों ने वो लेक्चर नहीं देखे, जो महान मूर्ति हैं, जिन्हें लगता है कि बाद में देखेंगे, तो बाद आ चुका है। यूट्यूब पे सर्च कीजिए Niuma's Physics, Niuma's Physics class 10th और वहां पर तुम लोगों को लेक्चर्स दिख जाएंगे class 10th से रिलेटेड। अब अगर हम बात करें लेक्चर 3 की, तो इसमें हम क्या-क्या पढ़ने वाले हैं। हम पढ़ने वाले हैं Nature of image और Nature of light। Image का नेचर कैसा होता है, कि कब इमेज रियल बनेगी, कब इमेज वर्चुअल बनेगी, है ना। ये नेचर ही तो है कि इमेज कब रियल बन पा रही है और इमेज कब वर्चुअल बन पा रही है। इससे पहले हमने प्लेन mirror के केस में इमेज फॉर्मेशन देखा था, या याद आ गया तुम लोगों को, ठीक है। तो हम इमेज, फिर उसके बाद Nature of light के एक्चुअल में जो लाइट हम पढ़ रहे हैं है क्या, ये क्या है, ये wave है या ये particle है, ये है क्या, मतलब एक्चुअल में, है ना। तो उसके नेचर को देखेंगे। तो स्टार्ट करते हैं, बेझिझक नोट्स बना लो और लगे रहो काम से। चलो भाई, तो हम पढ़ते हैं Nature of image। Image का नेचर क्या है, इमेज बनानी सीखी हमने प्लेन mirror के केस में। अब हम नेचर देखते हैं। तो देखो भाई, दो टाइप की इमेजेस बनती हैं। इमेजेस बनती है कितने टाइप की, दो टाइप की। मैं लिख देता हूं क्या, nature of image, nature of images. कितने टाइप के नेचर होते हैं इमेज के, दो टाइप के। They are two type, they are two type. Number first real image और नंबर 2 वर्चुअल इमेज, काल्पनिक आभासी वर्चुअल इमेज। तो नंबर 1 तो रियल इमेज, वास्तविक इमेज, और नंबर 2 वर्चुअल इमेज मतलब आभासी इमेज, है ना। ये कैसे बनती है, कब बनती है, कैसे पता चलेगा देख करके कि इमेज रियल है और कैसे पता चलेगा कि इमेज वर्चुअल है। तो मैं बताता हूं सिंपल एग्जांपल। आप मुझे देख रहे हो ना, आप मुझे देख रहे हो, क्या मैं काल्पनिक हूं, क्या मैं वर्चुअल हूं? आप लोग फोन पे देख रहे हो ना यूट्यूब पे, तो क्या मैं वर्चुअल हूं? नहीं ना, मैं तो रियल हूं। तो आप मेरी रियल इमेज देख रहे हो, मतलब जो इमेजेस स्क्रीन पे देखी जाती है, जो इमेजेस स्क्रीन पे देखी जाती है उन्हें कहते हैं रियल इमेजेस। और जो इमेजेस mirror में देखी जाती है और mirror के पीछे बनती हैं, जो इमेजेस mirror के पीछे बनती हैं उन्हें बोलते हैं, उन्हें बोलते हैं वर्चुअल इमेजेस। बिल्कुल सही। जैसे मैं अपने आप को mirror में देखूं और अपने है ना, निहारूं अपने आप को, तो वो मेरी इमेज कौन सी होगी? वर्चुअल, क्योंकि रियल तो मैं हूं ना भाई। अरे रियल तो मैं हूं, तो जो मेरी इमेज बन रही है उस mirror में वो रियल थोड़ी है, वो तो वर्चुअल होगी, क्योंकि रियलिटी में तो मैं हूं ना वहां, रियलिटी में तो मैं mirror के बाहर खड़ा हूं, और जो मेरी इमेज बन रही है वो mirror में बन रही है, तो वो वर्चुअल हुई ना, काल्पनिक। अब एक्चुअल वास्तविक तो मैं हूं, लेकिन आप जो मुझे देख रहे हो वो मैं वास्तविक हूं, वो मेरी इमेज नहीं है। जैसे मैं यहाँ खड़ा हुआ पढ़ा रहा हूं तो वो मुझे तो देख रहे हो ना आप, तो वो मैं क्या हूं? वास्तविक, मतलब मैं रियल हूं वहां। तो जो इमेजेस हम स्क्रीन पे या पोस्टर्स पे देखते हैं वो बनती है रियल इमेजेस, और जो इमेजेस हम mirror में देखते हैं और mirror के पीछे बनती है वो होती है वर्चुअल इमेजेस। ठीक, कोई दिक्कत कोई परेशानी नहीं है। तो क्या कहेंगे हम? इमेजेस फॉर्म्ड, किसकी बात करें? रियल इमेजेस की। तो रियल इमेज की अगर मैं बात करूं, किसकी? वास्तविक image, real image, real image क्या होती है? Image formed, image formed on screen is called real image, is called real image. Yes, जैसे जैसे ये टेलीविजन है तुम्हारे घर में रखा हुआ और उसमें पिक्चर चल रही है अक्षय कुमार की, ये फक फक ये फक फक ये मारा इसने, और यहां चल रहा है अजय देवगन, वो पिट रहा है। तो ये इमेजेस कैसी है? ये रियल इमेजेस है। कैसी इमेजेस है? रियल इमेजेस, क्योंकि ये स्क्रीन पे चल रही हैं, रियल इमेज। ये स्क्रीन है, टेलीविजन है, टीवी। ठीक, ऐसे ही हम बात करते हैं कौन सी? वर्चुअल इमेजेस। वर्चुअल इमेज क्या लिखेंगे? Image formed behind the mirror, image formed behind the mirror is called virtual image. ठीक है, जैसे फॉर ये तो एग्जाम्पल था, इसका एग्जाम्पल क्या है? Image on cinema hall, cinema hall, cinema hall या टेलीविजन। और ये इमेज क्या होगी? For example, for example image in mirror, image in mirror, है ना। जैसे मान लो ये mirror है, यहां ये mirror है और ये ऑब्जेक्ट रखी है कोई, ये पेड़ है, इसकी इमेज कहां बनेगी? यहां बनेगी पेड़ की इमेज, ऐसे बनेगी ना, तो ये कैसी इमेज है? वर्चुअल, वर्चुअल इमेज। ठीक है, तो समझ में आया Nature of image क्या होता है? Nature of image वही है कि रियल इमेज और वर्चुअल इमेज। वर्चुअल इमेज कौन सी इमेज होती है? Virtual image are those type of image which are found behind the mirrors, and real images are those type of images which are formed on a screen और front of the mirror. Mirror से पहले बन रही हो या स्क्रीन पे बन रही हो तो वो क्या कहलाएगी? रियल इमेजेस। और mirror के बाद बनने वाली इमेजेस या पीछे बनने वाली इमेजेस क्या कहलाएंगी? Virtual images. तो ये Nature of images था भाई, बहुत काम आने वाला है जब हम इमेज फॉर्मेशन पढ़ेंगे लेंसेज के लिए, ठीक, और mirror के लिए कौन सा कॉन्वेक्स और कॉन्केव mirror आता है उसके लिए पढ़ेंगे तो वहां बहुत इंपॉर्टेंट नेचर होगा, याद रखना इस बात को, उतार लो, नोट कर लीजिए, ठीक। चलो अब हम पढ़ते हैं कौन सा nature, nature of light. Yes, nature of light पढ़ते हैं अब हम। तो देखो Nature of light क्या है, क्या चीज पढ़ते हैं? Nature of light, nature of light, nature of light क्या है भाई? Nature of light, ठीक है, बहुत समय पहले की बात है, मैं आपको कहानी के रूप में बता रहा हूं। साइंटिस्ट थे newton, सबको पता है newton साइंटिस्ट थे और Einstein साइंटिस्ट थे। newton साइंटिस्ट थे और Einstein साइंटिस्ट थे, है ना। ये क्या कहते थे? ये कहते थे कि लाइट जो है भाई रे की फॉर्म में चलती है। लाइट किसकी फॉर्म में चलती है? रे, मतलब light is a particle. Light किसकी फॉर्म में चलती है? पार्टिकल की फॉर्म में। तो सब बातें मानने लगे कि भाई लाइट पार्टिकल है, लाइट पार्टिकल की फॉर्म में चलती है, लाइट के पास मास है, मतलब लाइट किसकी फॉर्म में चले? पार्टिकल। पार्टिकल है तो मास है पार्टिकल में, समझ में आई बात नहीं? तो newton, Einstein ये सब कहते थे कि लाइट किसकी फॉर्म में चलती है? पार्टिकल की फॉर्म में चलती है। और वहां से फिनोमेना निकल के आया रिफ्लेक्शन और रिफ्रैक्शन का। किस नेचर से रिलेटेड? किस नेचर से रिलेटेड? पार्टिकल नेचर से। पार्टिकल मतलब रे नेचर, कि लाइट रे की फॉर्म में चलती है। रे मतलब जैसे ये एरो, ये रे गई ऐसे, तो रे ही तो है ये, तो रे हमेशा कैसी चलेगी? सीधी चलेगी। तो ये कौन बता रहा था? newton और Einstein कहते थे कि लाइट हमेशा रे की फॉर्म में चलती है। रे मतलब पार्टिकल, तो पार्टिकल की फॉर्म में लाइट चल रही है भाई, कोई दिक्कत नहीं, पार्टिकल नेचर, पार्टिकल नेचर, कोई बात नहीं, सब बात मानने लगे साइंटिस्ट के, लाइट भाई पार्टिकल है, लाइट रे की फॉर्म में चलती है, लाइट सीधी जाएगी, लाइट कभी झुकेगी नहीं, लाइट कभी मुड़ेगी नहीं, लाइट किसी के सामने झुकती नहीं, है ना, वही बात है। कोई बल्ब है, करोड़ों रेज निकल रही है इससे, तो रेज सीधी तो जा रही है, सिंपल सी बात है। तो newton, Einstein जैसे बड़े बड़े साइंटिस्ट कह रहे थे तो सब मानने लगे।
उसके बाद स्नेल ने अपने लॉ दिए। क्या लॉ दिए? कि reflection of light, जो अभी पढ़ाया मैंने, reflection of light, तो वहां से बात प्रूफ हो गई कि लाइट जो है भाई रे की फॉर्म में चलती है। रे मतलब पार्टिकल नेचर या रे फॉर्म, क्या कह देंगे यार, ray nature, ray nature, ray मतलब तरंग, नहीं रे तो वेव होती है, तरंग तो रे मतलब क्या होता है? किरण, किरण की फॉर्म में, ठीक। चलो कोई नहीं, ठीक है भैया, बातें मानने लगे लोग, माननी थी भाई, मानने लगे, बढ़िया, सब कुछ बढ़िया चल रहा भाई। कि रे की फॉर्म में रिफ्लेक्शन, रिफ्रैक्शन सब चीज दे दी भाई लोगों ने, कोई दिक्कत नहीं, बढ़िया मजा आ रहा था। अब अचानक क्या हुआ, कुछ, कुछ सौ सालों पहले, कुछ सौ सालों बाद अचानक से क्या हुआ, हड़कंप मच गया साइंटिस्टों में। क्यों? कि एक साइंटिस्ट आए, एक नए साइंटिस्ट आए, ह्यूजेन। कौन आए? ह्यूजेंस। ह्यूजेंस नए साइंटिस्ट आए और उन्होंने बताया कि लाइट वेव है, लाइट रे नहीं है, लाइट का नेचर जो है पार्टिकल नेचर नहीं है, लाइट रे की फॉर्म, वो वेव की फॉर्म में चलती है। अब ये क्या, उनकी बातों को नेगलेक्ट कर दिया। क्यों? क्योंकि बताओ भाई प्रूफ क्या है तुम्हारे पास, वो प्रूफ नहीं दे पाए। उन्होंने लॉ बनाए कि भाई देखो लाइट ऐसे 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 तो ये वेव नेचर है, लेकिन प्रूफ नहीं कर पाए किसी बात को, उन्होंने लिख दिया। तो कौन विश्वास करता उनकी बात पे? किसी ने विश्वास नहीं किया कि वैसे बकरा बकने दे, छोड़, बेकार साइंटिस्ट है, ऐसे कैसे हो गया भाई वेव? newton साहब ने कहा रे नेचर है तो रे ही होगी ना, वेव कैसे हो जाएगी? कोई नहीं भैया, उसकी बात को नकार दिया, ह्यूजेन की बात को, कोई बात नहीं। फिर कुछ टाइम बाद फिर नए साइंटिस्ट आए, यंग्स। यंग्स ने भी कहा कि नहीं भाई ह्यूजेन सही कह रहा है, लाइट कैसी है, लाइट का नेचर है वेव, लाइट रे नहीं है, लाइट वेव नेचर की है। अभी सुन लो सब। फिर वही दिक्कत कि भाई प्रूफ बताओ, प्रूफ किसी के पास नहीं था, एक्सपेरिमेंट थे। अब एक्सपेरिमेंट करके दिखा रहे थे सब, कहीं कहीं बातें खटक भी रही थी, कुछ चीज कुछ साइंटिस्टों के मन में कि यार बात तो सही है, लेकिन कुछ साइंटिस्ट किसके तरफ के थे, newton की तरफ, Einstein की तरफ के, बड़े बड़े साइंटिस्ट है, इनसे ज्यादा थोड़ी पता होगा इन्हें, वही कम आंक रहे हैं उन्हें, इनसे ज्यादा थोड़ी पता होगा। newton ने कह दिया रे है तो रे है, सब उसके पीछे चलने लगे, कोई दिक्कत नहीं भाई, तब भी किसी, किसी के कान पे जू नहीं रहेंगी। अब साइंटिस्ट है फ्रानहोफर्स, फ्रानहोफर्स ने भी कहा कि नहीं भाई बात बिल्कुल सही है, लाइट वेव नेचर की है, लाइट रे वे नेचर की नहीं है। तो अब भैया दिक्कतें आने लगी कि यार जब इतने सारे साइंटिस्ट कह रहे हैं तो किसी बेस पे कह रहे होंगे ना, तो इनकी बातों को भी मान लिया जाता है। तो भैया इनकी बातों पे भैया विश्वास करने लगे लोग कि चलो भाई लाइट वेव की फॉर्म में चलती है। कुछ लोगों ने कुछ लोगों ने एक्सपेरिमेंट करके दिखाए वेव के वाले, कि ह्यूजेन ने बताया कि हर एक पार्टिकल अपना न्यू पार्टिकल, हर एक पार्टिकल जो है वेव का न्यू पार्टिकल जनरेट करता है। और इसने क्या बताया, यंग ने अपना एक्सपेरिमेंट करके डबल स्लिट एक्सपेरिमेंट किया, उसके हिसाब से बताया कि लाइट वेव नेचर शो करती है, है ना। फ्रानहोफर ने डिफ्रैक्शन ऑफ लाइट के कॉन्सेप्ट से बताया। तो भैया माननी पड़ी बात कुछ साइंटिस्टों को, बाकी साइंटिस्टों को बात सही है भाई, लाइट वेव की फॉर्म में चल रही है। अब वो बात newton को लगी बुरी, अब वो बात newton को लगी बुरी और Einstein को कि यार नहीं लाइट तो रे नेचर है, और वो कह रहा है नहीं लाइट वेव नेचर है। अब होना क्या था तुम्हें पता है, लड़ाई होनी start, light ray light wave, light ray light wave. कुछ कह रहा है लाइट वेव नेचर है, कुछ वेव की तरफ खड़े हैं, कुछ कह रहा है लाइट रे नेचर है, कुछ रे की तरफ खड़े हैं। ये खड़ी भैया पार्टी रे नेचर वाली, ये कौन सी पार्टी खड़ी है, रे नेचर वाली। और ये पार्टी खड़ी थी भैया कौन से नेचर वाली लाइट के, ये पार्टी खड़ी थी भैया वेव नेचर वाली, वेव नेचर। अब भैया इनमें लड़ाई हो रही थी बढ़िया तकड़ी, घमासान चल पड़ा, युद्ध चल पड़ा कि नहीं भाई लाइट रे, नहीं भाई लाइट वेव, नहीं भाई लाइट रे, नहीं भाई लाइट वेव। ये और वेव ऐसे चलती है, ये वेव कैसे चलती है ऐसे, और रे कैसे चलती है ऐसे। तो ये रे दिखा रहे थे निकाल निकाल कर, और ये वेव दिखा रहे थे, ठीक है। तो भैया ये हुआ। अब होता क्या, अब लड़ाई हो गई तकड़ी वाली, तो उन्हें कुछ सुलझाने के लिए कोई चाहिए था। अब लड़ाई में बीच बचाव कराने के लिए, लड़ाई को सुलझाने के लिए कोई चाहिए था, लड़ाई तो होती रहती वरना। तो उनके बीच में एक समझदार साइंटिस्ट, कोई समझदार व्यक्ति आया, उसने कहा ये लड़ो मत, लड़ना बिल्कुल नहीं है, लाइट ना तो रे, रे है और ना ही लाइट वेव है, ना तो लाइट रे है ना ही लाइट वेव है, लाइट दोनों है। क्या कहा, लाइट दोनों है। <laughs> तो भाई अब newton चुप रहना पड़ा भाई कि चलो उनकी बात तो रखी गई कि रे भी है, और इन्हें भी चुप रहना पड़ा young फ्राउनहोफर के चलो भाई लाइट वेव भी है। तो वो कौन था जिसने बताया कि लाइट दोनों है, तो वो थे डी ब्रॉगली। क्या बताया, डी ब्रॉगली ने बताया, डी ब्रॉगली, डी ब्रॉगली ने बताया कि लाइट दोनों नेचर की है। लाइट क्या, light has dual nature, light has dual nature, dual nature के लाइट का जो नेचर है दोनों है, वो particle भी है और वो रे भी है। किसी किसी पोजीशन पे लाइट particle नेचर को शो करती है, मतलब रे नेचर को, और किसी किसी पोजीशन पे लाइट वेव नेचर को शो करती है। अब वेव नेचर तो तुम्हारे सिलेबस में है नहीं, तुम्हारे सिलेबस में रिफ्लेक्शन और रिफ्रैक्शन है जो कि रे नेचर है। तो वेव नेचर कहां पे मिलेगा, ट्वेल्थ क्लास में। ट्वेल्थ क्लास तक इंतजार करो, जब ट्वेल्थ क्लास में जाओगे तो दोनों नेचर डिटेल में पढ़ोगे, आधी Physics इसी से रिलेटेड है, ठीक है ना। तो क्या बताया डी ब्रोगली ने कि लाइट हैज डुअल नेचर। एक कौन कौन सा, एक तो कौन सा रे नेचर, और दूसरा नेचर कौन सा है, वेव नेचर, वेव नेचर। सही है भैया। तो ये थी कहानी लाइट की। तो अगर तुम्हें लिखना है Nature of light में तो क्या लिखोगे, light has dual nature, ray nature as well as wave nature. और रे नेचर को कौन कौन शो करता है, रिफ्लेक्शन, रिफ्रैक्शन, है ना, रिफ्लेक्शन और रिफ्रैक्शन। और वेव नेचर को कौन कौन शो करता है, इंटरफेरेंस, डिफ्रैक्शन, पोलराइजेशन। ये सारी चीजें नए नए वर्ड है, लेकिन हम पढ़ेंगे ट्वेल्थ क्लास में, टेंथ में हमें पढ़नी नहीं है, इसलिए मैं बता भी नहीं रहा।
कोई दिक्कत नहीं है। तो ये तो बातें हो गई सही समझ में तुम लोगों की। अब बात आती है लाइट की स्पीड कितनी है। तो लाइट की स्पीड जो वैक्यूम में होती है सबसे तेज, मतलब फास्टेस्ट particle इन यूनिवर्स, पूरे यूनिवर्स में सबसे तेज चलने वाली चीज जो है वो है लाइट। और लाइट की स्पीड कितनी है? Speed of light in vacuum क्या होती है? Speed of light in vacuum की अगर मैं बात करूं, speed of light in vacuum कितनी होती है भाई? Speed of light in vacuum होती है three into ten to the power eight metre per second, मतलब तीन लाख किलोमीटर पर सेकंड। एक सेकंड में लाइट तीन लाख किलोमीटर चलती है, पता है ना, है ना इंटरेस्टिंग। एक सेकंड में लाइट तीन लाख किलोमीटर चलती है। कौन बना रहा है भाई? है इंसानों में दम इतना जो तीन लाख किलोमीटर पर सेकंड से चलने वाली चीज बना ले? नहीं बना सकता कोई भी। तो लाइट इज ए फास्टेस्ट, ठीक। अब बात आती है कि लाइट को अर्थ पे पहुंचने में कितना टाइम लगता है। तो अर्थ की दूरी है सन से कितनी? पंद्रह करोड़ किलोमीटर। तो कैलकुलेट कर सकते हैं, क्या करेंगे कैलकुलेट? क्या वेलोसिटी क्या होती है? Velocity equal to distance upon time. तो टाइम निकालना है तो टाइम टाइम हम यहां से निकालेंगे तो वो आती है कितनी? एट मिनट। आठ मिनट बीस सेकंड में लाइट कहां पहुंचती है? आठ मिनट बीस सेकंड में लाइट सन से अर्थ पे पहुंचती है। अब मैं बात करूं जुपिटर पे कितनी देर में पहुंचती है, बताओ बताओ। जुपिटर पे, जुपिटर में पहुंचती है एक सौ बीस मिनट में। जुपिटर पे कितनी देर में पहुंचती है? दो घंटे बाद, एक सौ बीस मिनट में। तो आई बात समझ में? तो ये लेक्चर था Nature of light से रिलेटेड और Nature of images से रिलेटेड। तब तक के लिए स्टे ट्यून्ड।